सखियों, आज हम सीखेंगे थर्टी एट का फिश कट बाहें। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले सादा आस्तीन निकालना होगा। तो थर्टी एट का चौथा भाग क्या होता है, साढ़े नौ। तो हमने यहाँ पे साढ़े नौ लिए हैं। तो जो फिश कट हम बाहें बनाते हैं तो चार इंच, पाँच इंच इतना ही रहता है, इससे ज़्यादा नहीं रहता। इससे ज़्यादा हम बनाएँगे तो अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए यहाँ पे हम पाँच इंच ले रहे हैं तो चार पे तैयार आएगा। अगर छः, पाँच का बनाना है तो छः पे आएगा तैयार। तो हम यहाँ पे पाँच पे निशान लगा रहे हैं, चार पे तैयार होके आएगा। तो देखिए यहाँ से आपको पाँच इंच पे निशान लगाना है, ये देखिए, और यहाँ से भी आपको पाँच इंच पे निशान लगाना है, ये देखिए इस प्रकार से। अब ये जो लाइन है इस प्रकार से आपको सीधा कर लेना है, ये देखिए हमने सीधा कर लिए। और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम निकाल देंगे। ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़ा हमने निकाल दिए। अब देखिए यहाँ पे हमने पाँच इंच लिए हैं तो हमें इसमें शेप देना होगा ढाई इंच का। तो यहाँ से आपको ढाई इंच पे निशान लगाना है, ये देखिए ढाई इंच पे हमने निशान लगा दिए यहाँ पे। तो जैसे कि आप जैसे डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हैं कि दो इंच का, उस हिसाब से आपको यहाँ पे मार्जिन का लाइन सीधा करना है। तो समझिए हम जैसे दो इंच का मार्जिन रखते हैं तो आपको यहाँ से दो इंच पे इसे निशान सीधा लेना है इस प्रकार से, और यहाँ पे आपको डेढ़ इंच का लेना है, ये देखिए इस प्रकार से। तो हमने यहाँ पे दो लिए, यहाँ पे डेढ़ लिए। अब आपको इस प्रकार से शेप देते हुए आपको मार्जिन में मिला देना है, ये देखिए इस प्रकार से हमने मिला दिए। ओके, यहाँ पे हमारा मिल गया। अब हमें फ्रंट पार्ट में शेप देना है, तो इस प्रकार से गोलाई देते हुए हमें इस प्रकार से मिला देना है। तो ये हमारा जो हो गया बैक पार्ट का हो गया, ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया। ओके, अब देखिए यहाँ पे आता है हमारा दंड घेर। आपका जो भी दंड घेर रहेगा उस हिसाब से आपको लेना है। समझो जो भी जैसे किसी का सोलह आता है, किसी का चौदह, किसी का बारह, जैसा जिसका आएगा उस हिसाब से लेंगे, क्योंकि दंड घेर हमारा चेंजेस रहता है। तो समझो यहाँ पे आ रहा है बारह, तो बारह का हाफ कितना होगा, छः। तो जिसका जो आएगा उसका हाफ को हाफ लेके इस पे निशान लगा लेना है। तो देखिए जहाँ पर आपका दो आ रहा है वहाँ पे आपका फिटिंग की, फिटिंग का निशान आएगा इस प्रकार से, ये देखिए। अब इसके आगे आपको दो इंच लेना है, क्योंकि हमने मार्जिन दो रखा है तो दो ही आपको लेना है। अगर डेढ़ रखेंगे तो डेढ़। ये देखिए, तो सबसे पहले अब इसको हम कटिंग कर लेंगे। तो अभी आपको ये बता रहे हैं, ये सादा ब्लाउज तो हमने बता दिया कि सादा आस्तीन यहाँ पे हम कटिंग करते हैं। तो सादा आस्तीन कटिंग है इसमें, जैसे कि यहाँ पे फ्रंट पे अभी हम शेप नहीं देंगे, सबसे पहले हम इसको यहाँ पे निशान लगाएंगे। देखिए यहाँ से हम इसको, ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा ये कट के निकल जाएगा, इस प्रकार से निकल गया। अब यहाँ से हमें ये सीधा ही आना है, आपको ऐसा सीधा लेना है कैंची। फिर यहाँ से आपका जो कैंची ऐसे घूमेगा, इस प्रकार से घूमते हुए हमारा यहाँ तक जाएगा जहाँ पे हमने डेढ़ इंच का निशान लगाए हैं।
ये देखिए, जहाँ हमने डेढ़ इंच का निशान लगाए थे यहाँ पे, ये शेप पे हम निशान नहीं, ये कटिंग नहीं करेंगे। अब हम फिश कट बना रहे हैं तो इसको आपको इस प्रकार से खोल लेना है। ये देखिए, इस प्रकार से आपको खोल लेना है। खोलने के बाद क्या होगा, ये जो हमारा सेंटर की लाइन है, यहाँ से आपको डेढ़ इंच ऊपर जाना है। डेढ़ इंच ऊपर इस प्रकार से निशान लगा लेना है। डेढ़ इंच पे हमने निशान लगा लिए। अब यहाँ से इस तरफ हमें दो इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने दो लगा लिए, यहाँ पे हमने डेढ़ लगाए। और इस तरफ से जहाँ पे हमारा ये सेंटर की लाइन आती है, जहाँ पे हम आस्तीन जोड़ते हैं, यहाँ से भी आपको दो इंच पे निशान लगाना है। तो आप समझ गए, एक बार फिर हमसे बता रहे हैं आपको। ये हमारा सेंटर हो गया। तो सेंटर से आपको यहाँ पे जहाँ पे आपके होता है दंड घेर, तो दंड घेर की तरफ से आपको डेढ़ इंच ऊपर जाना है और दंड घेर की तरफ से इस तरफ आपको दो इंच मार्जिन लेना है और यहाँ पे दो इंच लेना है। अब इसको आपको शेप देना है। तो शेप कैसे आप देंगे, इसको मिलाते हुए आपको शेप देना है। तो देखिए यहाँ पे हम इस प्रकार से मिलाते हुए इस प्रकार से आपको शेप देना है। देखिए हम इसको थोड़ा अपने तरफ कर लेंगे तो अच्छा हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से अभी हमें शेप देने में आसानी हो गया। तो ये जो शेप हम दे रहे हैं यहाँ पे, तो देखिए हमने यहाँ पे शेप कर दे दी, ये हमारा फिश कट, ये हमारा कट के निकल जाएगा, हमें ये एक पार्ट मिलेगा। जब हम फिश कट बनाते हैं तो हम पेपर पे बनाते हैं, तो पेपर पे एक पार्ट निकालते हैं, तो हम इसको ऐसे आपको चार निकालना है, चार पीसेस। मैं अभी इसको कटिंग कर लेते हैं। ये हमने यहाँ पे आपको एक पीस मिल गया। इसे हम यहाँ पे न्यूज़पेपर पर कटिंग करते हैं, फिर कपड़े के ऊपर इस प्रकार से रख के चार पार्ट निकालते हैं। तो अभी हम एक पार्ट निकाल के आपको दिखा रहे हैं कि एक पीस हमने आपको कटिंग करके दिखाए थे। तो जब आप कटिंग करेंगे तो आप न्यूज़पेपर पे कटिंग करेंगे तो इसी प्रकार से आपके पास एक ये डायग्राम तैयार हो जाएगा। आप कपड़े पे चार पीस आसानी से कटिंग करके निकाल सकते हैं। तो देखिए हमने एक पीस आपको कटिंग करके दिखाए थे, तो हमने तीन पीस और कटिंग कर लिए, टोटल हमारा चार पीस हो गया। अब चलिए इसको लगाएंगे कैसे हम। तो देखिए ये हमारा जो एक पीस है तो आपको इस प्रकार से रखना है। ये देखिए तो ये जो है हमारा यहाँ पे ये sleeves जोड़ेंगे और ये जो हमने यहाँ से शेप दिया है हमारा दंड घेर होता है। तो दूसरा पीस हम उठाएंगे, ये देखिए इस प्रकार से। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा है, यहाँ पे आर्म होल का जो sleeves जोड़ेंगे और ये जो शेप दिया हुआ है हमारे बाहरी तरफ रहेगा। अब यहाँ पे जैसे हमने कटिंग किए थे दो इंच छोड़ के, फिर दो इंच यहाँ पे, तो आपको यहाँ से दो इंच के ऊपर इस प्रकार से रख लेना है। ये देखिए इस प्रकार से आप दो इंच के गैप में रखना है। तो ये दो इंच के, ये दो इंच दोनों अपना हो गया।
तो यहाँ पर हमारा ये सेंटर आएगा, यहाँ पर हमारा ये स्लीव्स जोड़ेंगे और ये हमारा जो हो गया यहाँ पे दंड घेर। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं ये हमारा फिश कट तैयार हो गया बनके। तो इसी प्रकार से हमारा ये भी हम जो बना लेंगे। तो देखिए इसी जो हमने चार पीसेस कटाए थे तो दो पीस हमारे एक बाही में लगता है, दो पीस हमारा एक बाही में लगता है, इस प्रकार से। तो इसका स्टिचिंग कैसे करेंगे, जैसे अगर ये अस्तर वाला ब्लाउज है तो इसको आप जैसे कि यहाँ पे पाइपिंग भी बना सकते हैं। तो चारों पीस को आपको तैयार कर लेना है, सिंगल सिंगल पीस को रेडी करना है, क्योंकि हमारा इसके ऊपर लगेगा, इसके ऊपर से फिनिशिंग आएगा और दूसरा भी आपको यहाँ से तैयार करना है। अगर अस्तर का हुआ तो इसको आपको यहाँ पे दो पार्ट आएगा, इसको हमको पलटी करके यहाँ पे फिनिशिंग देना है। अगर लेस लगाना है तो आपको इसको तैयार करने के बाद यहाँ पे एक लेस लगा लीजिए और देखिए यहाँ पे लेस लगाने के बाद इस कॉर्नर से इस कॉर्नर आपको लेस लगा लेना है, फिर इसके ऊपर रख के फिर यहाँ से हमारा ये अटैच हो जाता है। देखिए यहाँ से लेस, देखो एक पहले एक लेस आपको लगाना है, यहाँ से एक आपने लेस लगा लिया, इसकी फिनिशिंग हो गई। अब इसको ऊपर हमारा यहाँ से एक लेस लगाएंगे, जब लेस लगाएंगे तो हमारा कपड़ा ही जुड़ जाएगा। तो इस प्रकार से लेस लगा लेना है, फिर इसका सेंटर लेके आपको आस्तीन जोड़ लेना है। अस्तर का है तो आप पलटी कीजिए, अगर लेस लगाना तो लेस लगाइए। इसमें ज़्यादा करके डोरी पाइपिंग बनाते हैं। तो इस प्रकार से आप फिश कट कटिंग कर सकते हैं, जिस प्रकार से हमने आपको बताया। तो सखियों मैं उम्मीद करती हूँ कि इसी प्रकार से आप भी फिश कट बाहें कटिंग कर सकते हैं। अगर जिन बहनों को कुछ समझ में नहीं आया है वो कमेंट करके पूछ सकते हैं। कुछ भी डाउट हुआ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट कीजिए। समझे, सीखे, सफल बने। मिलते हैं अगले क्लास में।